इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर राजेंद्र कुकसाल जी, जिन्होंने कृषि और बागवानी के क्षेत्र में विभिन्न कार्य किए हैं और साथ ही उन्हें बहुत अच्छा तजुर्बा uttarakhand की कृषि को लेकर है और विशेषज्ञ भी रहे हैं। आइए बातचीत करते हैं डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
नमस्कार आप सबको।
डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि uttarakhand बने बीस साल हो गए हैं और ख़ासतौर हम pahadi इलाकों की बात करें और कृषि का आपको बहुत अच्छा तजुर्बा रहा है कृषि बागवानी में, किस तरह और डेवलप होने की ज़रूरत है, क्या संदेश देना चाहेंगे?
हाँ हाँ हाँ। आ, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप लोग इस साक्षात्कार कर रहे हैं मेरा। आ, uttarakhand की जब हम परिवेश की बात करते हैं तो कृषि और उद्यान को हम दो भागों में बांटते हैं, विभक्त करके बात करनी चाहिए हमें। तो कृषि से जब हम ताल्लुक़ रखते हैं तो कृषि के माने हुए कि जो भी अनाज की फसलें हैं, दलहनी फसलें हैं, ये सारी के सारी जो फसलें हैं ये कृषि के अंतर्गत आती हैं। और जब हम उद्यान की बात करते हैं तो उद्यान में फलों की बात होती है, सब्जियों की बात होती है, फूलों की खेती की बात होती है, मशरूम की, आपकी जड़ी बूटी की, मौन पालन की, रेशम की, चाय की खेती की, मतलब सारे के सारे ऐसे विषय हैं कि जिनमें कि घर बैठ के आदमी स्वरोजगार अपना प्राप्त कर सकता है। लेकिन हम जब पूरे uttarakhand की उद्यान और कृषि की हम परिचर्चा करते हैं तो हमें ये ध्यान में रखना चाहिए कि इसमें दो आ, हमारे परिवेश हैं। एक तो मैदानी क्षेत्र है जहाँ पर कि लोगों की सिंचित ज़मीन है, होल्डिंग काफ़ी अच्छी है और वहाँ पर पंतनगर विश्वविद्यालय जो है कार्यरत है, अच्छे वैज्ञानिक हैं। तो वहाँ के जो काश्तकार हैं मैदानी क्षेत्रों से मेरा कहने का अभिप्राय है, जहाँ पर कि अच्छी होल्डिंग लोगों की हैं, तो वो लोग तो जितनी भी भारत सरकार की या राज्य सरकार की योजनाएँ हैं वो उनका पूरा पूरा वो लाभ ले लेते हैं। और पंतनगर क्योंकि विश्वविद्यालय कृषि विद्यालय वहाँ पर जो कि अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त विश्वविद्यालय है, उनसे तकनीकी जानकारी लेकर के वो अपना योजना का लाभ कृषक लेता है। जहाँ तक बात पर्वतीय क्षेत्रों की आती है तो पहाड़ का जो विकास है वो उद्यान विकास से ही संभव है, क्योंकि वहाँ पर एक तो विशेष तरह के फल पैदा होते हैं, चाहे हम सेब की बात करें, आड़ू, प्लम, खुमानी, अखरोट वगैरह की बात करें। दूसरा, वहाँ पर जब हम सब्जियों की बात करते हैं तो वहाँ पर सब्जियाँ ऐसे मौसम में पैदा होती हैं कि जबकि मैदानी क्षेत्रों में उन सब्जियों का अभाव रहता है, मतलब बेमौसम में सब्जियाँ पैदा होती हैं। मशरूम उत्पादन की संभावनाएं वहाँ पे बहुत हैं, क्योंकि वहाँ पे मशरूम हम जो कि हम मैदानी क्षेत्रों में तापमान अधिक होता है और मशरूम को 16 से और 22 सेल्सियस तापमान की ज़्यादातर ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पे वो आसानी से प्राकृतिक रूप से हमें उपलब्ध हो पाता है। इसी तरह से बी कीपिंग है, कई संभावनाएं हैं। तो इन्हीं संभावनाओं को देखते हुए जो हमारे पहले के जो जनप्रतिनिधि थे, चाहे वो गोविंद बल्लभ पंत जी हों या बहुगुणा जी रहे हों या नारायण दत्त तिवारी जी रहे हों, इन लोगों ने काफ़ी प्रयास किए। और आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि उन्नीस सौ तिरपन में जब गोविंद बल्लभ पंत पंत जी मुख्यमंत्री थे उत्तर प्रदेश में, तो उन्होंने उद्यान विकास की संभावनाओं को देखते हुए ही एक पूरे निदेशालय का गठन किया था रानीखेत चौबटिया में, जिससे कि लोगों को वहाँ पर वो पूरी जानकारी ले सकें और अपना स्वरोजगार या अपना रोज़गार प्राप्त कर सकते हैं। तो शुरू के वर्षों में काफ़ी अच्छे काम हुए। उसके बाद हमारे हेमवती नंदन बहुगुणा जी आए, उन्होंने भी सन चौहत्तर में प्रत्येक जनपद में दो दो रिसर्च सेंटर खुलवाए, इन पे फलों पे, सब्जियों पे, उस उनके वातावरण को देखते हुए कि किन किन फलों पे वहाँ पे कार्य हो सकते हैं। इसी तरह से नारायण दत्त तिवारी जी ने भी जो है बक्सी पटनायक एक कमेटी बनवाई कि भाई किस तरह से यहाँ का विकास हो सकता था। कहने का अभिप्राय यह है कि पूरे पुराने जनपदों ने पूरे प्रयास किए कि उद्यान का और कृषि का विकास कर लोग स्वावलंबन या स्वरोजगार प्राप्त कर सकें। लेकिन नब्बे के दशक के बाद, नब्बे के दशक तक पूरा उद्यान विभाग जो है वो एक स्वावलंबी था। लोग आलू उत्पादन करते थे बहुत सुंदर ढंग से, अदरक का खेती करते थे, सब्जियों के बीज स्वयं उगाते थे और काफ़ी जो है विभाग जो है पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर था। लेकिन जब ये uttarakhand मूवमेंट चला तिरानवे चौरानवे में, तो उसके बाद हुआ क्या कि सारे कर्मचारी अधिकारी सब जो हैं उसमें आंदोलनरत हो गए, सारे बगीचे जो हैं वो वीरान पड़ गए और उससे क्या हुआ कि जो भी उत्पादन हमारा था वो धीरे धीरे कम होता गया। और राज्य बनने के बाद ये अपेक्षाएँ की जा रही थी कि इनका समुचित हम लोग विकास करेंगे और उसको बढ़ावा मिलेंगे, लेकिन वो अब देखने को नहीं मिल पाता। आज के परिवेश में <coughs> यदि हम जैविक खेती पे बात करें कि उत्तरांचल जो है असिंचित भूमि वहाँ पर है, वो तो उर्वरकों का प्रयोग वहाँ पर बहुत कम मात्रा में होता है, केवल वर्षा आधारित खेती होती है, तो वहाँ पर जैविक की जो है अपार संभावना है। इसी को देखते हुए माननीय प्रधानमंत्री जी ने 1917 में जब केदारनाथ गए थे तो उन्होंने जो है 1500 करोड़ की योजना जैविक खेती के लिए स्वीकृत की थी। और यदि हम लोग उस पर बढ़ावा दें, उस पर जैविक खेती के जो मानक तय किए हैं भारत सरकार ने, उनके अनुसार अगर हम कार्य करें तो उससे हम काफ़ी अच्छा इसमें लाभ ले सकते हैं। और विशेष रूप से इस समय जो मेन आवश्यकता है कि जैविक खेती की तो बात हम लोग सब करते हैं, लेकिन जैविक खेती तभी हो पाएगी जबकि जैविक बीज हमें फसलों के मिलेंगे।
और पर्वतीय क्षेत्रों में जैविक बीज प्राप्त करने के एक जो है उसके काफ़ी पोटेंशियल है, काफ़ी क्षमता है, तो उस ओर जो है सरकार को उस पर ध्यान देना चाहिए।
डॉक्टर साहब, जैसे कि सरकार की मंशा है कि pahadi क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा से ज़्यादा कृषि हो, उद्यान हो, बागवानी हो, लेकिन जो पहाड़ के हों या फिर मैदान के हों लोग, पहाड़ में ख़ास तौर पर हम pahadi लोगों की बात करें तो वो कृषि नहीं करना चाहते हैं।
हम्म, हम्म, हाँ, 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 हाँ,
कारण सबसे बड़ा ये रहा है क्योंकि जो जंगली जानवरों से जो नुकसान हो रहा है, इसका एक कहीं ना कहीं सरकारों को इसका इसको लेकर के काम करना चाहिए।
हाँ, हम्म।
तो क्या कुछ आप कहना चाहेंगे इसमें?
नहीं, निश्चित रूप से जंगली जानवरों से वहाँ का कृषक जो है बहुत त्रस्त है और आप मीडिया में, डिजिटल मीडिया में, समाचार पत्रों में आए दिन पढ़ते हैं और स्वयं जा कर के देखेंगे तो सचमुच में वो जो है एक बहुत बड़ी विडम्बना है। उसमें कई तरह के सुझाव दिए जाते हैं। अभी I L S P द्वारा जो है कलजीखाल ब्लॉक में इस तरह से जो एनिमल और मैन कन्फ्लिक्ट करके एक प्रोजेक्ट था, उसको देखने का मुझे अवसर मिला। तो उन्होंने कई तरह के वहाँ पे मशीनें लगाई, आवाज़ करने वाली मशीन लगाई, या आपका सोलर फेंसिंग की बातें होती हैं, कई तरह की बातें होती हैं। लेकिन देखने में ये आता है कि इन सबसे जो है वो कम से कम बंदर और इस तरह के जो जानवर हैं ये इनसे रुक नहीं पाता, कुछ समय के लिए रुक पाता है, लेकिन उसके बाद वो अभ्यस्त हो जाते हैं और फिर वो उन बाड़ों का उनका उसका कोई असर नहीं होता। मेरा मानना ये है कि जब हिमाचल गवर्नमेंट में आज से नहीं दस साल पहले से उनके यहाँ पर यह है कि जो भी इनको वर्मिन कहते हैं हम लोग, मतलब वर्मिन डिक्लेयर करते हैं गवर्नमेंट, और उसके बाद मारने की जो है पर्यावरण मंत्रालय से स्वीकृति मिल जाती है। तो हिमाचल गवर्नमेंट क्या करती है कि आप अगर कोई काश्तकार उसके जानवर, जंगली जानवर अगर सुअर उसको डैमेज करता है और उस सुअर को अगर मारता है तो जो कारतूस उसमें लगता है दो सौ रुपये गवर्नमेंट पे करती है। इसी तरह से अगर बंदर डैमेज करता है और वो बंदर को मारते हैं तो उनको तीन सौ रुपये देते हैं। तो जब तक इस तरह की व्यवस्थाएँ uttarakhand गवर्नमेंट नहीं करती है, खाली ये कह देना कि साहब के लंगूर पाल लो, सुअर भाग <laughs> बंदर भाग जाएँगे, वो तो उन्हीं से भी दोस्ती कर लेते हैं, या इलेक्ट्रिक फेंसिंग लगा लो, सोलर फेंसिंग कर लीजिए, या इन तरह के जो मशीनें जो आवाज़ वाली आती हैं, तो ये सब जो है इनसे हो, हो नहीं पाएगा जब तक कि काश्तकारों को स्वयं अपनी रक्षा का अधिकार नहीं मिलेगा और वो चिन्हित क्षेत्रों में क्षेत्रों के लिए गवर्नमेंट भारत सरकार पर्यावरण मंत्रालय से वो उनको सैंक्शन स्वीकृति ला सकती है। तो इस दिशा में कार्य करना चाहिए गवर्नमेंट।
सरकार को ठो, सरकार को ठोस कदम उठाने चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन बड़ी बात यह है कि अभी जो uttarakhand के जो ऊपरी इलाके हैं, pahadi क्षेत्र हैं, वहाँ पे सिंचाई की सबसे ज़्यादा दिक्कतें लोगों को होती हैं, सिंचाई नहीं हो पाती है। तो ऐसे में क्या कुछ करना चाहिए?
नहीं देखो, जब तक हम लोग वाटर हार्वेस्टिंग को नहीं करेंगे और ईमानदारी से काम नहीं करेंगे, देखो सबसे ज़्यादा चर्चाएँ जल संरक्षण और जल संवर्धन पर होती हैं, चाहे कोई भी सरकार आती है, हमेशा आप देखेंगे कि जैसे सरकार बदलती है या नई सरकार आती है तो तरह तरह की बातें जो हैं की जाती हैं। कोई पुरूल से एनर्जी की बात करता है, कोई पुरूल से कोयला निकालने की बात करता है, कोई जल संरक्षण जल संवर्धन की बात करता है, मतलब कई तरह की बातें जो है निकल के आती हैं। कोई ट्यूलिप के पीछे पड़ जाता है, कभी ग्लेडोलाई के पीछे पड़ जाते हैं। तो ये सारे के सारे कुछ uttarakhand का दुर्भाग्य भी रहा है कि आज जो है जो इतिहास भूगोल पढ़े हुए हैं वो तो हॉर्टिकल्चर पर सलाह देते हैं। तो सबसे पहले हमें ऐसे लोगों को जो uttarakhand परिवेश के हों, जिनका अनुभव हो, जो उसमें सही सही सलाह दे सकें। और सबसे बड़ी मतलब मैं तो ये कहूँगा कि जब तक सरकार की इच्छा शक्ति नहीं होगी तो ये कुछ भी नहीं हो सकता। वरना कई राज्य हैं, आप हिमाचल में चले जाओ, नॉर्थ ईस्ट में चले जाओ, सबके सब जगह जो है वाटर हार्वेस्टिंग है। यहाँ तक कि मैं तो इसमें वाटर सेट में मैंने काम किया, तो मैं देख के ताजुब करता हूँ कि जो ब्रिटिशर्स के ज़माने के जो वाटर सेट जो बने हुए थे, चेक डैम और ये वो पूरा ड्रेनेज जो था वो बिल्कुल अभी तक हैं, है ना, अभी तक जैसे कि तैसे हैं। और हम हिमाचल गए थे देखने, लेकिन जो अब जाके जो बन रहे हैं, राज्य बनने के बाद जितने भी चेक डैम बने हैं या जितने भी बने जलागम में काम हुए हैं, तो आप जाके देखेंगे तो खाली पत्थर के इधर का पत्थर उधर और उधर का पत्थर इधर करने के अलावा कुछ नहीं हुआ। और जब तक आप जल संरक्षण पर ध्यान नहीं देंगे, उसके कई तरीके हैं। आप रूफ हार्वेस्टिंग कर सकते हैं वाटर का, जंगलों में तालाब बना सकते हैं। पहले पुराने लोगों ने भी तालाब भी तो थे, पहले पुराने लोगों में तालाब जगह जगह बने थे, तो जिससे कि जो है हमारे ये रिसोर्सेज, वो जो सोर्सेज हैं वाटर सोर्सेज, वो रिचार्ज हो सकें। तो इस पर तरफ तो ध्यान तो देना ही होगा गवर्नमेंट को।
आपने काफ़ी अच्छा सुझाव दिया। दूसरी बात यह कहेंगे कि जिस तरह से पलायन को रोकने के लिए कहीं ना कहीं बड़ा कारगर साबित हो सकती है कृषि, और अभी ख़ास तौर पर हम बात करें uttarakhand के उन जगहों की, उन इलाकों की जहाँ पे कृषि को लेकर के बहुत काम किया जा रहा है, चाहे पौड़ी हो, चमोली हो, उत्तरकाशी हो, कई ऐसे इलाके हैं जहाँ पे फार्मिंग की जा रही है, एप्पल फार्मिंग है और अखरोट की वहाँ पे लगाई जा रहा है, साथ ही कीवी को बहुत प्रोत्साहन दिया जा रहा है। इस क्षेत्र में आप क्या कुछ कहना चाहेंगे, किस तरह की फसलों का यहाँ पे उगम होना चाहिए?
हाँ, आपने बहुत सही प्रश्न किया। इस बीच जो है जब कोरोना काल में काफ़ी मतलब हमारे युवा जो हैं, पढ़े लिखे युवा और जो जिनका अच्छा रोज़गार था, वो काफ़ी यहाँ माइग्रेट करके आए और उन लोगों ने काफ़ी प्रयास किए। तो कुछ अच्छाइयाँ भी हुई। मैं आपको एक उदाहरण दूँ, मैं गया था मधमेश्वर वैली में, अभी एक प्रोजेक्ट का इवोल्यूशन करने गया था, ये रुद्रप्रयाग से आगे जाके है, हाँ। और उस वैली में मैं गया तो कुछ नए युवा लड़के मेरे पास आए, तो डिस्कस करने लगे कि साहब हम भी कुछ करना चाहते हैं, ये कहते। बाद में पता लगा जब उनसे जब मैंने आगे डिस्कस किया तो वहाँ पे जियो का टावर लगा था। मतलब एक पॉजिटिव सकारात्मक पहलू देखिए तो उनका जियो का टावर लगा था। तो वो कहने लगे कि साहब हम दिल्ली में कोचिंग कर रहे थे सिविल सर्विसेज की, और वहाँ पे कोविड के कारण पहले dehradun आए, लेकिन dehradun में भी ठीक ठाक नहीं लगा, तो हमने सोचा क्यों ना हम गाँव घूम लें। तो अपने गाँव आया तो यहाँ पे देखा तो कनेक्टिविटी बहुत सुंदर थी।
तो उसके बाद उन लोगों ने जो है, जब उनको देखा कि यहाँ पे कनेक्टिविटी बड़ी अच्छी है और बड़ा सुंदर वातावरण हो रहा है तो वो अपनी कोचिंग वहाँ दिल्ली छोड़ करके वहीं से सारी कोचिंग कर मतलब अपना तैयारी कर रहे हैं। तो मेरा कहने का मतलब अभिप्राय ये है कि अगर सरकार कुछ सहूलत देती है मतलब खाली बोलने से काम नहीं चलेगा। आपने एक टावर लगाया जियो ने तो उसके टावर लगने से उसके आसपास के गाँव के जो लड़के हैं, युवा लड़के थे, उन्होंने मैसेज को उनमें किया और सब लड़के, काफ़ी लड़के, कम से कम उस वैली के, वो अपनी सिविल सर्विसेज की अपनी कोचिंग जो है वहीं बैठ के ऑनलाइन कर रहे हैं। तो एक बड़ा पॉजिटिव वो है। रही बात आपने ये उद्यान की और कृषि की बात की, योजनाएँ बनती हैं। आप जो देखेंगे कि एक एक योजना मतलब यहाँ पर जैसे भारत सरकार की हॉर्टिकल्चर टेक्नोलॉजी मिशन योजना है, उसमें 700 करोड़ रुपए तक का अधिक जो है उसमें व्यय हो गया। जिला सेक्टर की योजना है, राज्य सेक्टर की योजना है, कृषि विकास योजना है, जाने न जाने कितनी कितनी योजना है, परंपरागत कृषि योजना है। लेकिन अब आप देखेंगे कि सारी की सारी योजनाओं में योजनाओं में गलत कमी नहीं है, योजनाएँ बहुत सुंदर हैं, उनकी गाइडलाइंस बनी हैं कि भाई इस इस तरह से इम्प्लीमेंट होना था। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि फील्ड में जाते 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 उनका इम्प्लीमेंटेशन उतने सुचारू रूप से हो नहीं पाता और उन योजनाओं का जो है इफेक्ट दिखाई नहीं देता। अभी एक, क्योंकि मैं ये आर्टिकल वगैरह लिखता रहता हूँ, तो यहाँ पर बीरोंखाल में एक लड़का, उसने लहसुन की खेती करनी चाहिए, तो उसने जो है लहसुन का बीज उद्यान विशेषज्ञ कोटद्वार से मंगाया। तो जबकि लहसुन के बीज में ये था कि साहब उसमें फिफ्टी परसेंट अनुदान मिलेगा, लेकिन विभाग से उसको अनुदान नहीं मिला। उसने बारह सौ एक सौ बीस रुपये के जी के हिसाब से ढाई कुंटल लहसुन का बीज खरीदा और सारा का सारा रोगग्रस्त हो गया। तो कहने का अभिप्राय यह है कि इस तरह का जो है इसमें काफ़ी कमियां हैं। अगर हम योजनाओं को ठीक ठीक इम्प्लीमेंट करें और युवाओं को प्रोत्साहन करें, उनको इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है, न कि ये अनुदान देने बांटने की। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास होंगे तो लड़के स्वतः ही अपना जो है उसमें आगे बढ़ सकते हैं।
आपके अनुभव के आधार पर हम बात करेंगे तो फिर किस तरह का सुझाव आप देना चाहेंगे uttarakhand सरकार को या फिर यहाँ के लोगों को या पर्वतीय लोगों को कि जो बहुत बेहतर तरीके से खेती कर सकें?
मेरा मानना तो यह है कि भारत सरकार की और राज्य सरकार की इतनी सुंदर जो योजना है और हजारों करोड़ रुपया प्रतिवर्ष आता है, लेकिन कृषि और उद्यान विभाग में केवल और केवल होता क्या है कि ये निम्न स्तर का सामान उच्च दामों में खरीद के काश्तकारों को फ्री में बांटते हैं। इसके अलावा न तो इनको टेक्निकल जानकारी काश्तकारों को उपलब्ध कराई जाती है, पर्वतीय क्षेत्र की बात कर रहा हूँ, जिस कारण कि इनका विकास हमसे हो नहीं पा रहा। तो मैं तो अंततोगत्वा फिर यही कहूँगा कि हमारा नेतृत्व अगर चाहे तो ये सब कुछ संभव है। योजनाएं बहुत सुंदर हैं, उनका केवल यह है कि क्रियान्वयन जो है अगर उस पर ईमानदारी से प्रयास किए जाएँ तो काफ़ी कुछ करने की जो है उसमें संभावना है।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर राजेंद्र कुशवाहा कुकसाल जी, जिनका सीधे तौर पे राज्य सरकार से भी आग्रह था, सलाह दी है, एक मैसेज दिया है कि किस तरह से uttarakhand के जो पर्वतीय इलाके हैं वहाँ पर खेती की जा सकती है और जो भारत सरकार की गाइडलाइन है, uttarakhand राज्य सरकार की जो गाइडलाइन है, उनके आधार पर अगर धरातल पर काम हो तो uttarakhand की जो कृषि है वो काफ़ी हद तक सुदृढ़ और बेहतर हो सकती है। अपने सहयोगी राजन बड़ोला के साथ हरीश खनेड़ा, Samay Sakshya, dehradun.